क्या IPO में पैसे इन्वेस्ट करने से आपके पैसे डबल हो सकते हैं या फिर IPO में इन्वेस्ट करना आपके लिए रिस्की साबित हो सकता है? या IPO में अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, IPO के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो कंप्लीट इस वीडियो में मैं आप सभी को लाइव डेमो देने वाला हूं, लाइव अप्लाई करके दिखाने वाला हूं Angel One के थ्रू, ठीक है। तो अगर आपका अकाउंट Angel One में नहीं है तो Angel One में अकाउंट ओपन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप सभी को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम बात करते हैं कि आखिर IPO क्या होता है, ठीक है। तो पहली बार जो भी कंपनी पब्लिक के लिए शेयर को ऑफर करती है, ठीक है, तो वो यहाँ पे कहलाता है आपका IPO, यानी कि इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये जो IPO है वो पैसे जुटाने के लिए कंपनी का ये फाइनल स्टेज है। इससे पहले भी आते हैं जैसे कि एंजल इन्वेस्टर, वेंचर कैपिटलिस्ट और सीरीज ए फंडिंग भी होती है और भी काफ़ी चीज़ें होते हैं इनमें, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पे बात करते हैं कि किसी भी कंपनी के शेयर को आप दो तरह से बाय कर सकते हैं। पहला कि IPO जो होता है डायरेक्ट और प्राइमरी मार्केट, इसको आप बोल सकते हैं। डायरेक्ट आप कंपनी से बाय करते हैं शेयर को, ठीक है। और दूसरी होती है एक्सचेंज के थ्रू, मतलब कि दोस्तों डायरेक्ट आप पब्लिक से बाय करते हैं, जो लोग शेयर को सेल करना चाहते हैं आप उसे बाय करते हैं, वो भी एक्सचेंज के थ्रू, ठीक है। ये ऑलरेडी एनएसई बीएसई में लिस्ट हो चुका होता है, उसको आप बाय करते हैं। और जो फर्स्ट टाइम लिस्ट होता है उसको IPO कहते हैं, ठीक है। तो IPO में आप सभी कैसे इन्वेस्ट करेंगे, IPO के लिए आप कैसे अप्लाई करेंगे, लिस्टिंग क्या होती है, कब लिस्टिंग होता है, ओपनिंग कितने दिन के लिए रहता है, कंप्लीट जानकारी दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी जानने वाले हैं। साथ ही फ्रेंड्स आप सभी ये भी जानने वाले हैं कि आप एक शेयर को बाय कर सकते हैं या फिर नहीं। दोस्तों मैं बेसिकली आप सभी को बता ही देता हूं, अगर आप फ्रेंड्स IPO के लिए अप्लाई करते हैं तो लॉट में शेयर आपका बाय होता है, ना कि दोस्तों एक दो आप शेयर बाय कर सकते हैं, दस पंद्रह हजार रुपए से प्लस रहेगा तभी दोस्तों आप यहाँ पे बाय कर सकते हैं। ये दोस्तों रिटेल के लिए है, और भी यहाँ पे दो चीजें होती हैं। तो फ्रेंड्स मैं आप सभी को टाटा टेक्नोलॉजी के जो IPO है उसमें अभी मैं इन्वेस्ट करके अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए हम बात करते हैं सीधा स्क्रीन पर जा करके।
तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम यहाँ पे Angel One अकाउंट जो है उसको मैं ओपन कर रखा हूँ, ठीक है। इसी में मैं आप सभी को यहाँ पे बाय करके दिखाने वाला हूँ, अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। दोस्तों आप भी इसी तरह से कर सकते हैं। Angel One में डीमेट अकाउंट आपका ओपन नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा link, PAN card, Aadhaar card, ये सभी बेसिक चीज़ें लगते हैं, आप डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, उसके बाद फिर होम वाले सेक्शन आपको मिल जाते हैं, ठीक है। अब दोस्तों जिस भी कंपनी के IPO में आप अप्लाई करना चाहते हैं उसमें दोस्तों थोड़ा सा उसके बारे में बेसिक चीज़ें आप जान लें। देख सकते हैं कुछ वेबसाइट्स आप सभी को मिल जाते हैं, उसके अंदर जाके दोस्तों आप पूरी डिटेल जान सकते हैं उसका, देख सकते हैं। जैसे कि दोस्तों Tata Technologies IPO detail आपको यहाँ पे मिल जाएगा, देख सकते हैं। IPO date यहाँ पे आपको दिखा रहा है, यहाँ पे 22 नवंबर से ये कब तक चलने वाला है, एंडिंग डेट इसका है 24 नवंबर तक है, ठीक है। उसके बाद फेस वैल्यू यहाँ पे इसका 2 पर शेयर दिखा रहा है। उसके बाद यहाँ पे प्राइस बैंड आपको दिख रहा है 475 से 500 पर शेयर, ठीक है। उसके बाद लोट साइज वन लॉट में दोस्तों 30 शेयर यहाँ पे दिखा रहा है। उसके बाद फिर टोटल इशू साइज यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, टोटल इसका जो इशू है वो यहाँ पे आप सभी को नज़र आ रहा है तीन हज़ार बयालीस पॉइंट फाइव वन करोड़ यहाँ पे जो है इसका टोटल जो साइज है, ठीक है, वो यहाँ पे दिखा रहा है। ऑफर फॉर सेल यहाँ पे आप पूरा पढ़ सकते हैं। इशू टाइप यहाँ पे भी आप देख लें, और ये किस पे लिस्टिंग हो रहा है तो दोस्तों मैं आप सभी को पहले बता दिया, एक्सचेंज जो हमारा मेनली दो एक्सचेंज है इंडिया का वो आप जान सकते हैं, फर्स्ट बीएसई, दूसरा जो है NSE, Bombay stock exchange, and ये जो है एनएसई मतलब कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है। उसके बाद फिर शेयर होल्डिंग प्री इशू यहाँ पे देख सकते हैं, होल्डिंग पोस्ट इशू, और इसके बारे में दोस्तों और भी जानकारी आप ले सकते हैं। और भी यहाँ पे देख सकते हैं H N I share offering यहाँ पे परसेंट, और दोस्तों Q I B share offered यहाँ पे देख सकते हैं सेवनटीन परसेंट दिखा रहा है। फ्रेंड्स रिटेल जो है, रिटेल के अंदर हम लोग आते हैं, ठीक है। तो रिटेल के अंदर देख सकते हैं इतना परसेंट हो चुके हैं, और दोस्तों ट्वेंटी फाइव परसेंट यहाँ पे के अराउंड हम लोग को दिया जाता है। यही दोस्तों यहाँ पे ऑफर चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे फ्रेंड्स और भी देख सकते हैं एम्प्लॉय शेयर ऑफर्ड यहाँ पे इतना दिखा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों अब हम यहाँ पे फाइनली बात करते हैं कि किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं। इतना तो आपने इंफॉर्मेशन ले लिया, उसके बाद ये देख सकते हैं ये रहा टाटा टेक्नोलॉजी शेयर। अब इसका फ्रेंड्स आप gmp देखेंगे, ठीक है, gmp आप देख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स ये शेयर के बारे में आप देख सकते हैं कि 80% तक यहाँ पे रिटर्न मिलने की संभावना है। मतलब कि दोस्तों जब पैसे आप लगाएंगे लगभग आपका रिटर्न जो है वो डबल भी हो सकता है, ठीक है। अगर आपको IPO यहाँ पे मिल जाता है, आपका मतलब कि ऑफर जो है यहाँ पे allotment मिल जाता है, तब के बाद यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। ये आप यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन आपने ले लिया। उसके बाद और भी डिटेल आप यहाँ से चेक कर सकते हैं gmp, और देख सकते हैं यहाँ पे IPO प्राइस यहाँ जो दिख रहा है अभी 500, और इसका दोस्तों gmp 400 दिखा रहा है। साथ ही फ्रेंड्स देख सकते हैं एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस यहाँ पे करीब 900 यहाँ पे दिखा रहा है, लगभग 80% एबव होने के बाद ये लिस्ट होगा और लास्ट यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये कल जो है वो क्लोज हो जाएगा इसका लिस्टिंग जो है वो, ठीक है। जैसा कि ये देखते हैं ये एक जो शेयर है वो यहाँ पे लिस्टिंग क्लोज हो चुका है, ठीक है। और इसका जो है देख सकते हैं IPO प्राइस 32, और यहाँ पे दोस्तों इसका लिस्टिंग जो लगभग है चौवालीस रुपये, मतलब कि लगभग सैंतीस परसेंट अपर होगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे है। अब दोस्तों हम सीधा चलते हैं Angel One में, और यहाँ पे आपको होम पे क्लिक कर देना है, और यहाँ पे देख सकते हैं IPO वाला सेक्शन मिल जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों जो भी यहाँ पे कमिंग IPO यहाँ पे होंगे वो आपको दिख जाएंगे, देख सकते हैं open and coming, open and upcoming IPO, ठीक है, यहाँ पे आपका दिख जाएगा। और यहाँ पे ऑर्डर में जो आप यहाँ पे ऑर्डर लगाओगे वो यहाँ पे आपका शो होगा। तो अभी दोस्तों देख सकते हैं, थोड़ा सा नीचे करते हैं, ये वाला टाटा टेक्नोलॉजीज जो है इसी को अभी हम करेंगे, ठीक है। यहाँ भी आप पूरा डिटेल्स इसका जान सकते हैं। पंद्रह हज़ार यहाँ पे आपको लगेगा वन लोट का, देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे तेरह लोट्स, आप यहाँ पे मैक्सिमम तेरह लोट ले सकते हैं, मतलब कि तीन सौ नब्बे शेयर आप बाय कर सकते हैं। मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट एक लाख पंचानवे हज़ार, ठीक है। और रिटेल डिस्काउंट यहाँ पे जीरो है। इशू साइज यहाँ पे इतना करोड़ जो है वो इशू हो रहा है, ठीक है। अब साथ ही दोस्तों investor category and sub category यहाँ पे दिखा रखा है, देख सकते हैं। एम्प्लॉय और दोस्तों इंडिविजुअल में कौन कौन आएंगे, रिटेल, और यहाँ पे देख सकते हैं एच एन आई, ठीक है, और शेयर होल्डर, ये सभी चीज़ें यहाँ पे अलग हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों ये यहाँ पे आपको IPO का यहाँ पे डेट्स देखने को मिलता है। ऑफर स्टार्ट डेट यहाँ पे बाईस नवंबर से, यहाँ पे ऑफर एंड डेट यहाँ पे होगा चौबीस नवंबर, और ALLOTMENT DATE होगा यहाँ पे तीस नवंबर, और लिस्टिंग यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं पाँच दिसंबर दो हज़ार तेईस। तो दोस्तों जब आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी के बारे में आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, इसका स्ट्रेंथ और यहाँ पे इसका रिस्क भी पढ़ सकते हैं। यहाँ पे एक आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, देख सकते हैं व्यू सब्सक्रिप्शन भी देख सकते हैं डे वन, और साथ ही दोस्तों रिटेल यहाँ पे कितने हैं, नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर कितने हैं, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं। इसको भी यहाँ पे बायर वगैरह देख सकते हैं। अब दोस्तों अप्लाई करने के लिए ऊपर में ही आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इसको हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे बता दूं, कल शाम को ये जो है पाँच बजे यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देख सकते हैं बिडिंग क्लोजेज यहाँ पे आपको यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। जस्ट अप्लाई वाले ऑप्शन के ऊपर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मैक्सिमम, मैक्सिमम लोट यहाँ पे दिखा रहा है, ये सभी चीज़ें वन लोट तीस शेयर का है, पाँच सौ रुपये दोस्तों इसको इतना ही रहने देना है, ठीक है। अभी डीमेट अकाउंट नंबर यहाँ पे दिख रहा है, इसको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे दोस्तों इंडिविजुअल, एम्प्लॉय और यहाँ पे शेयर होल्डर, अगर आप पहले से ही शेयर होल्डर हैं आप टाटा का कंपनी में, तो दोस्तों यहाँ पे आप कर सकते हैं। और ये एम्प्लॉय, अगर आप इस कंपनी का एम्प्लॉय है तो भी यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो दोस्तों आप रिटेल इन्वेस्टर हैं तो यहाँ पे इंडिविजुअल करेंगे। साथ ही दोस्तों अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना यूपीआई आईडी यहाँ पे आपको डालना है, ठीक है। अब दोस्तों देख सकते हैं ए एम ओ ऑर्डर, मतलब आफ्टर मार्केट ऑर्डर। दोस्तों देख सकते हैं जैसे ही मार्केट ओपन होगा मेरा जो ऑर्डर है वो प्लेस्ड हो जाएगा कल, ठीक है। तभी हम यहाँ पे क्या करते हैं, प्रोसीड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं और दोस्तों please confirm your investment for the IPO। अब फ्रेंड्स क्या करना पड़ेगा, जस्ट यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। ये हमने यहाँ पे प्रोसीड कर दिया और दोस्तों देख सकते हैं you will receive a payment notification on your UPI app by, यहाँ पे देख सकते हैं इस दिन को यहाँ पे जो है एक नोटिफिकेशन जाएगा और उसके बाद फिर दोस्तों हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे पेमेंट करने होंगे, ठीक है। तो दोस्तों अभी कुछ समय वेट कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स अब आप फिर से होम वाले ऑप्शन में जाएंगे और IPO वाले सेक्शन में फिर से जाएंगे तो ऊपर में ही ये वाला आपको दिख जाएगा और उसके बाद फिर IPO ऑर्डर्स पे जाएंगे तो ये आपका दिख जाएगा और इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे ये देख सकते हैं फ्रेंड्स इंडिविजुअल पंद्रह हज़ार वन लॉट पाँच सौ रुपये बिड प्राइस। दोस्तों पाँच सौ रुपये पे ही आप करेंगे तो सही रहेगा, पाँच सौ रुपये करेंगे तभी तो फ्रेंड्स आपको मिलने का चांसेस थोड़ा बहुत रहेगा, ठीक है। और साथ ही दोस्तों देख सकते हैं हमने अप्लाई किया है और उसके बाद फिर पेमेंट अभी मैंने नहीं किया है। तो दोस्तों एक दो घंटे बाद या फिर जब भी आपको आपके मोबाइल फ़ोन में नोटिफिकेशन आता है पेमेंट करने के लिए तो आपको पेमेंट कर देना है। दोस्तों आपके बैंक अकाउंट में ही पैसे वहाँ पे जो है लॉक हो जाएंगे, ठीक है। उस, उस बैलेंस को आप यूज वगैरह नहीं कर सकते हैं। और जैसे ही दोस्तों अगर आपको नहीं मिलता है तो तीस तारीख के बाद जो है आपका पेमेंट आ जाएगा वापस, ठीक है। उसको आप आराम से अपने यूज कर सकते हैं अगर आपको नहीं मिलता है तो। फ्रेंड्स ध्यान रखें कि जो भी बैंक आपका Angel One से या फिर जो भी डीमेट से आप अप्लाई कर रहे हैं उसी डीमेट में सेम बैंक अकाउंट होना चाहिए, ठीक है, तभी ये आपका मतलब कि काम करेगा, ठीक है। और साथ ही दोस्तों इसका एक ट्रिक है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो भी आपके रिलेटिव का डीमेट अकाउंट है उनसे करें, ठीक है, और अपना भी करें तो यहाँ पे होने का चांसेस, मिलने का चांसेस रहता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम यहीं पे वीडियो को एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आज की इस वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। तो चैनल को दोस्तों बिल्कुल भी सब्सक्राइब करना ना भूलें और अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करें। Thank for watching this video.